ये है Pakistan, जो कि चार स्टेट से मिलकर बनता है, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, sindh और बलूचिस्तान। अगर आप हिस्टोरिकल पॉइंट से देखें तो आपको sindh इनमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट नजर आएगा। sindh एक ऐसी जगह है जो कि पुराने जमाने में यानी लगभग 5000-6000 साल पहले भी लोग इस जगह को इसी नाम से जानते थे। यहाँ तक कि हिंदू धर्म में हिंदू लफ्ज जो है वो भी इसी जगह से यानी sindh से आया है। sindh के बराबर में एक नदी बहती है जिसे सिंधु नदी कहते थे और ईरान के लोग सिंधु नदी से इस तरफ रहने वाले लोगों को सिंधु कहते थे, जो कि बाद में चल करके हिंदू बन गया। सिंधु नदी के पास ही Indus valley civilization यानी सिंधु घाटी सभ्यता थी, जो कि भारत की या कह सकते हैं कि दुनिया की सबसे पुरानी सभ्यताओं में से एक थी। इतिहासकार बताते हैं कि ये सभ्यता यहाँ पर लगभग साढ़े चार हजार साल पहले बसती थी और यहाँ के लोग बहुत ज्यादा एडवांस भी थे, लेकिन उन चीजों से हमारा लेना देना नहीं है। फिलहाल हम बात कर रहे हैं आज के sindh के बारे में और वहां पर क्या हो रहा है। तो कहानी शुरू होती है अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से, जब भारत दो हिस्सों में बांटा गया। एक हिस्सा बना Pakistan और दूसरा रह गया भारत। Pakistan का जो sindh वाला इलाका था, यहाँ पर हिंदू और मुसलमान दोनों ही बड़ी तादाद में थे और इस जगह की खासियत ये थी कि यहाँ पर कभी कभार ही हिंदू मुस्लिम दंगे देखने में आए थे। ये जगह पूरे हिंदुस्तान की सबसे सेफ जगह मानी जाती थी। इसलिए जब पार्टीशन का फैसला हुआ तो यहाँ के लोगों ने अपना घर छोड़ना सही नहीं समझा, क्योंकि उनको लगा कि उनके लिए उनका घर और उनके पड़ोसी ही अच्छे लोग हैं। लिहाजा उन लोगों ने Pakistan में रहने का फैसला किया और उस जमाने में sindh में लगभग चौदह लाख के करीब हिंदू बसते थे। लेकिन बाद में जैसे जैसे कहानी आगे बढ़ती गई, sindh के लोगों को अपनी गलती का हल्का फुल्का एहसास होने लगा, क्योंकि Pakistan की पॉलिटिक्स में पहले ही दिन से पंजाबियों ने बढ़त बनाकर रखी थी और ये पंजाबी लोग किसी को भी आगे नहीं आने देते थे, चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा से हो या बलूचिस्तान से हो या वो sindh से हो, Pakistan की आर्मी हो, ब्यूरोक्रेसी हो या फिर गवर्नमेंट हो, हर जगह पर इन्हीं पंजाबियों का कब्जा था और sindh के लोग इसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं समझते थे। अभी sindh के लोगों में Pakistan के खिलाफ फीलिंग्स जन्म ही ले रही थी कि sindh से निकला हुआ एक पॉलिटिशियन यानी जुल्फिकार अली भुट्टो Pakistan की सियासत पे छा जाता है। ये पहली बार हो रहा था कि जब sindh का कोई इंसान Pakistan को इंटरनेशनल लेवल पर रिप्रेजेंट कर रहा था और उसकी Pakistan में इतनी मजबूत पकड़ थी। जुल्फिकार अली भुट्टो से और लोग खुश हो ना हो, लेकिन sindh के लोग बहुत खुश थे, क्योंकि आखिरकार उनमें से निकला हुआ इंसान पहली बार इतनी ऊंची पोस्ट पर जा रहा था। हालांकि जुल्फिकार अली भुट्टो से पहले की बात की जाए तो बांग्लादेश आजादी के बाद से ही अलग होने की कगार पे खड़ा था। बंगालियों के साथ बहुत जुल्म हो रहा था और इसलिए उन्होंने Pakistan से अलग होने का फैसला कर रखा था। बांग्लादेश को पाकिस्तानी पॉलिटिशियन और वहां की आर्मी के जनरल्स अपना हिस्सा नहीं बल्कि अपनी कॉलोनी मानते थे। वहां से पूरा टैक्स लिया जाता था, वहां पर अपने कारखाने लगाए जाते थे, वहां के लोगों से मजदूरी भी करवाई जाती थी, लेकिन वहां के लोगों को पॉलिटिक्स में किसी भी तरीके की हिस्सेदारी नहीं दी जाती थी। इसलिए बंगालियों ने Pakistan से अलग होने का फैसला किया और एक लंबे स्ट्रगल के बाद और इंडियन गवर्नमेंट की हेल्प से आखिरकार बंगाल अलग हो गया और दुनिया के नक्शे पर उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश नाम से एक नया देश वजूद में आया।
बंगालियों की मेहनत को कामयाब होते देख अब सिंधियों में भी आग भड़कने लगी। अब सिंधी लोग भी पाकिस्तान से अलग होने के ख्वाब देखने लगे। उनके एक लीडर जिनको जी एम सैयद के नाम से जाना जाता है, उन्होंने फिर एक saperatist movement की बुनियाद रखी और इन्होंने अपने मूवमेंट को Sindhudesh का नाम दिया। इनका अपना एक अलग झंडा भी है जो कि इस वक्त आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। आपको बताते चले कि sindh Pakistan का इकलौता ऐसा स्टेट है जहां पर हिंदू आज भी बड़ी तादाद में है। Pakistan के इस स्टेट में लगभग 47 लाख हिंदू बसते हैं और इसी स्टेट में amarkot नाम का वो शहर भी है जहां पर अकबर बादशाह की पैदाइश हुई थी और यही amarkot या जिसे उमरकोट कहा जाता है वो पाकिस्तानी हिंदुओं का सबसे बड़ा शहर है। ये Pakistan का इकलौता ऐसा शहर है जहां पर हिंदू आज भी मेजॉरिटी में है। इन लोगों की अपनी खुद की एक अलग पार्टी भी है और उस पार्टी से लोग चुन करके नेशनल असेंबली यानी Pakistan की पार्लियामेंट में भी जाते हैं। अब वापस लौटते हैं Sindhudesh की कहानी की तरफ। तो जी एम सैयद ने जब इस मूवमेंट की बुनियाद रखी तो इन लोगों ने यह फैसला किया कि हम पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में किसी भी तरीके से इन्वॉल्व नहीं होंगे और ना ही हमारे यहाँ से सांसद या एमएलए चुनकर Pakistan के असेंबली में जाएंगे। लेकिन जुल्फिकार अली भुट्टो के पीएम बनने से इनका गुस्सा काफी हद तक शांत हो गया, जिसकी वजह से लोगों ने भी इनका साथ धीरे धीरे छोड़ दिया। फिर आ जाता है 1979 का दौर। उस वक्त के Pakistan के चीफ ऑफ आर्मी यानी जनरल जियाउल हक ने जुल्फिकार अली भुट्टो को फांसी पर चढ़ा दिया था। जुल्फिकार अली भुट्टो की मौत के बाद सिंधियों को एक और झटका लगा और उनको इस बात का एहसास हो गया था कि Pakistan की पॉलिटिक्स में वाकई उनके लिए कोई जगह नहीं है। और इस तरह Sindhudesh मूवमेंट एक बार फिर तेजी से फैलने लगा और बांग्लादेश की तरह Sindhudesh बनाने की मांग भी लोग धीरे धीरे करने लगे। लेकिन आपको एक इंटरेस्टिंग बात ये पता होनी चाहिए कि Sindhudesh सिर्फ Pakistan के लिए ही नहीं बल्कि इंडिया के लिए भी खतरनाक है, क्योंकि ये लोग अपने Sindhudesh में Pakistan के sindh के अलावा थोड़ा सा पंजाब, थोड़ा सा बलूचिस्तान और इंडिया के गुजरात में जो कच्छ का इलाका है वो भी जोड़ते हैं। तो इनके लीडर जी एम सैयद की मौत के बाद Pakistan में Sindhudesh की कोई खास अहमियत नहीं रह गई थी और इस मूवमेंट को सपोर्ट करने वाले लोग भी बहुत कम बचे थे। लेकिन 2021 में ये एक बार फिर चर्चा में आया जब sindh में एक बहुत बड़ी रैली निकाली गई। इस रैली में लोगों ने अपने हाथ में इंडिया के पीएम यानी नरेंद्र मोदी के फोटोज ले रखे थे, साथ ही साथ अमेरिका के प्रेसिडेंट यानी जो बाइडन के फोटोज भी इन लोगों के हाथ में थे और इन लोगों ने इन दोनों से Pakistan में इंटरफेयर करने और Sindhudesh को एक अलग स्टेट या एक अलग देश बनाने की मांग रखी थी। वैसे आपको क्या लगता है, क्या फ्यूचर में बांग्लादेश की तरह Sindhudesh एक अलग देश बन पाएगा या सिर्फ ये एक ख्याली मूवमेंट रहेगा? हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। चलिए अब इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं, इस उम्मीद के साथ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आने पर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और चैनल KW Present को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।